हेडिंग डालेंगे कोणीय आवेग। कोणीय आवेग क्या होता है तो सुने। कोणीय आवेग बताओ, आवेग क्या होता था सर? बल इंटू dt होता था आवेग। मैंने कहा यहां होता है कोणीय आवेग। कोणीय आवेग क्या? मैंने कहा आवेग क्या होता था भाई? कि आवेग बहुत अधिक परिमाण का बल होता था जो बहुत कम समय के लिए लगता था। मैंने कहा यहाँ कोणीय आवेग होता है बहुत अधिक परिमाण का बल आघूर्ण बहुत कम समय के लिए लगता है। देखो सुने, कोणीय आवेग को कैसे परिभाषित किया, आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। मैंने कहा बलाघूर्ण होता है टो बराबर डीएल बाई dt। हाँ सर, तो मैं क्या टो dt बराबर डीएल लिख सकता हूं? हाँ, और दोनों तरफ समाकलन कर दो। क्या कर दो? समाकलन। अब आप मानोगे कि यार टो इंटू dt बलाघूर्ण इंटू dt, क्या सर यही कोणीय आवेग है? मैंने कहा होने में तो यही है, होने में तो यही है यार, हाँ यही है। अब सुने, पर चीजें कैसे डिफाइन करी गई, चीजें कैसे डिफाइन करी गई, किताबों में इससे क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं मैं सिखाता हूँ। टो इंटू डी टी को आप कोणीय आवेग बोल सकते हो, कोई तकलीफ नहीं है। पर देखो बेटा, बात मेरी सुनना बड़ी कमाल की। इसको एफ आर डी टी लिख दूं, हाँ सर, बराबर क्या डीएल। हाँ, एफ इंटू डी टी को बोला J, F into D T R बराबर डीएल। ध्यान से सुनना, इस एफ इंटू डी टी को बोला जी, आवेग। कौन सा आवेग है ये, क्या है आवेग, जे आर बराबर डीएल। सुने ध्यान से, जे आर, जे बराबर क्या, एफ इंटू डी टी, ये आवेग है। हाँ, तो जे आर बराबर डीएल, हाँ तो आप बोल सकते हो जे आर बराबर L final minus L initial. ये है कोणीय आवेग, कोणीय संवेग प्रमेय। कोणीय आवेग, कोणीय संवेग प्रमेय, संवेग प्रमेय। अब आपके दिल में भी ख्याल आ रहा होगा, मुझे पता है क्या आ रहा होगा, संवेग प्रमेय।
आपके दिल में ये ख्याल आ रहा होगा कि सर देखो क्या कि सर सीधा सीधा इसको कोणीय आवेग बोल देते। मैंने कहा पर किताबों में जब क्वेश्चन पूछा जाता है तो दो तरीके से पूछा जाता है क्वेश्चन। अब जब क्वेश्चन दो तरीके से पूछा है, आप इस एक फॉर्मूले को रटने से काम नहीं होगा, यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है और यहां से पूछा जाएगा तो आसान होगा। क्वेश्चन यहां से पूछा जाता है, देखो कैसे। सुने, पहले एक बात बताओ, इसमें कोई तकलीफ किसी को? कोणीय आवेग क्या टो इंटू डी टी है? कोणीय आवेग क्या है? टो इंटू डी टी है। बहुत अधिक परिमाण का बलाघूर्ण बहुत कम समय के लिए लगे, वो क्या है? कोणीय आवेग है। पर हमें जैसे वहां आई डिफाइन किया था वैसे नहीं रटना है। जे को मैंने टो इंटू डी टी नहीं बोला है, जे को मैंने बलाघूर्ण इंटू डी टी नहीं बोला है, ध्यान रखना। जे क्या है बेटा? ये आवेग है, वो वाला आवेग। मैंने कहा ये वही है। अब जब इन्होंने क्वेश्चन पूछा तो इन्होंने ऐसे पूछा, क्वेश्चन ऐसे पूछा भाई, कैसे पूछ लिया भाई क्वेश्चन इन्होंने? मैंने कहा ऐसे पूछ लिया भाई क्वेश्चन इन्होंने। अब इन्होंने पूछ लिया तो हमने कहा हम जवाब दे देंगे भाई, उसमें क्या है। तो सुने, क्वेश्चन का माहौल बनाते हैं। मैंने कहा यहां से ये एक छड़ है, एम द्रव्यमान एल लंबाई की, ठीक है सर। अब ये छड़ ऐसे थी, हाँ ऐसे रखी हुई है ऐसे। अब मैं एकदम से झटका दे दूं, एकदम से इसमें क्या दे दूं, झटका दे दूं। यहां से मैंने पकड़ा हुआ है, यहां से एकदम से झटका दे दूं, यानी कि आवेग लगा दूं, तो क्या ये घूमने लगेगी? हाँ सर। और ये जब घूमने लगेगी तो इसमें किसमें? मैंने कहा इसमें, किसमें? मैंने कहा इसमें, इसमें, इसमें एक जे लगाया। क्या लगाया? जे। ओके, जे की वैल्यू है 20 न्यूटन सेकंड। जे क्या है? आवेग है सर। मैं इनका डाटा देके कराता हूं यार, तुम भी क्या याद रखोगे। 37 डिग्री पर, कितने डिग्री पर? 37 डिग्री पर बेटा। ओके सर, ये वैल्यू 2 मीटर ले लो। अरे द्रव्यमान भी दे दो सर। मैंने कहा द्रव्यमान भी ले लो इसका 3 केजी का। एम कितना है? 3 केजी है। मुझे पता है मैंने ये मान ऐसा क्यों दिया, क्योंकि चीजें आसान हो जाए डाटा।
जैसे ही आपने आवेग लगाया तो जे लगाने के तुरंत बाद इसका कोणीय वेग बताना है, यानी कि जे यानी कि आवेग, तो कोणीय वेग बताओ भाई, कोणीय वेग बताओ भाई। सर देखो क्या संवेग संरक्षण है? मैंने कहा बिल्कुल। कोणीय संवेग संरक्षण मैंने कहा बिल्कुल नहीं है। हिंज फोर्स आ रहा है यहाँ पर, कील लगी हुई ना, हाँ, पर हिंज फोर्स का तो कुल बलाघूर्ण जीरो है। मैंने कहा हाँ, वो तो इसी एक्सेस से पास हो रहे हैं, एक इधर और एक इधर, उनसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पर बलाघूर्ण जीरो थोड़ी इसका तो है, ये तो घुमाएगा, हाँ कुल बलाघूर्ण जीरो थोड़ी है। तो फिर देखो दो चीजें होती हैं, एक होता है कोणीय संवेग, हाँ संरक्षण, कब कोणीय संवेग संरक्षण करते हैं और कोणीय संवेग संरक्षण नहीं होता तो फिर लगाते हैं क्या, कोणीय आवेग संवेग प्रमेय। ऐसे ही वहां पे संवेग संरक्षण नहीं होता था तो आवेग संवेग प्रमेय लगाते थे। मैंने कहा आपको बढ़िया से एकदम क्लियर होना चाहिए कि कब क्या लगाते हैं। पहले ट्वेंटी के घटक कर दो बेटा, इस बीस के घटक होंगे बीस कोस सैतीस, यानी कि सर चार बटे पांच, सोलह न्यूटन सेकेंड। और इस ट्वेल्व का कोई खेल नहीं है, इसने कोई पार्टिसिपेट नहीं किया इसको घुमाने में, क्योंकि ये तो पास हो रहा है यहां से। अरे इसका लंबवत घटक बारह होगा ना, बारह सोलह ही होते हैं बीस के। हाँ सर, तो जब आप ये लिखोगे J इंटू are बराबर L final minus L initial, J J J J J J J बोलो भाई। सर देखो हमें इस बात का एहसास भी करना पड़ेगा क्योंकि ये सब सदिश राशियां हैं। मैंने कहा हाँ, ये जो बलाघूर्ण है ना, ये ऐसे है, ऐसे घुमा रहा है इसको, बाहर की तरफ है, तो जे और आर बाहर है। मैंने कहा हाँ, तो बाहर वाली दिशा को क्या मान लो, धनात्मक। और हमने ये भी मान लिया कि घूमने के बाद इसका ओमेगा बाहर ही आएगा। क्या आएगा, बाहर, ऑब्वियसली बात है, इधर ही आएगा, क्योंकि मैं आपको ऐसा भी क्वेश्चन कराऊंगा जिसमें छड़ पहले से ही घूम रही होगी और एकदम से झटका लगा, झटका लगते उसका ओमेगा बदला, वैसा करेंगे। हाँ, तो ये जो जे है ये सोलह है, ये दो है आर की वैल्यू, इनिशियल जीरो है, प्रारंभिक कोणीय संवेग कितना है? जीरो, और अंतिम सर आई ओमेगा है और ये जीरो। और आपको जानकर खुशी होगी कि आपको जड़त्व आघूर्ण निकालना नहीं आता क्या? आता है, एम एल स्क्वायर बाई तीन। ओहो, डाटा इसीलिए दिया आपने सर ऐसे। मैंने कहा हाँ, ताकि चीजें कटे। फोर के जी मीटर स्क्वायर। डाटा जानबूझ के आपके लिए आसान दिए हैं, बाकी मुझे क्या जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन दे दो, कैलकुलेशन तो फिर भी तुम्हें ही करनी है, क्या कहते हो यार। ओमेगा, ओमेगा आ गया सर एट रेडियन पर सेकेंड। ओहो, जोर का झटका जोरों से लगा है ना, एट रेडियन पर सेकेंड। जैसे आपने आवेग लगाया, कोणीय आवेग मतलब आवेग लगाया तो कोणीय वेग कितना आ गया भाई, एट रेडियन पर सेकेंड आया पक्का, सोच लो। तो इस टाइप के क्वेश्चन आप मुझे लगता है कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इस टाइप के क्वेश्चंस में। अब देखो और किस टाइप के क्वेश्चंस हैं सर। मैंने कहा आओ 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 आओ, करते हैं, बात करते हैं। मैंने कहा एक और, यस सर यस सर। मैंने कहा लो तो भाई पहले से ही घुमा देते हैं इसको। तो ये घूम रही थी बड़े प्रेम से, ऐसे कितने से? मैंने कहा फोर रेडियन पर सेकंड से घूम रही थी। कितने से घूम रही थी? फोर रेडियन पर सेकंड से। हाँ, द्रव्यमान तीन केजी है, एल की वैल्यू कितनी? दो मीटर है। और मैंने कहा फिर बीस लगा दिया, ट्वेंटी न्यूटन सेकंड, यानी कि जे लगा दिया उतने ही एंगल पे, थर्टी सेवन पे। बिना पेन चलाए आंसर दे सकते हो। जे लगाने के बाद कोणीय वेग, जे के तुरंत बाद कोणीय वेग कितना रे, दिशा के साथ बताना है। कर दो भाई, ऐसे क्या है, कुछ नहीं है इसमें। क्या ये सेम डाटा है? हाँ सर। जड़त्व गुण बोलो, M L square by three sir, three into four by three, four K G metre square. अच्छा एक बात बताओ, कौन सी दिशा धनात्मक लोगे? बाहर वाली धनात्मक ले ले, ले लो सर, बाहर वाली धनात्मक ले लो। तो मैंने कहा जे आर बराबर L final minus L initial. J की वैल्यू मैंने कहा ये सोलह है, पहले निकाला हुआ था, सोलह इंटू दो है ना। हाँ सर, बाहर वाली दिशा धनात्मक ले लो, अंदर वाली ऋणात्मक ले लो। ओके सर, अंदर वाली आप ऋणात्मक लोगे तो ये बताओ सर, ध्यान से सुनना, जे की वैल्यू, जे की दिशा कहाँ है? बाहर की तरफ पे देखो, जे, जे आर बलागुण बाहर है, यस सर। तो जे तो कोणीय आवेग हो गया, जे आर की दिशा बाहर हो गई तो धनात्मक, अंदर वाली ऋणात्मक है। तो सर ये तो फोर इंटू ओमेगा डैश, हाँ जो हमें निकालना है, या ओमेगा ले लो सर। सर जिसको निकालते हैं उसका चिन्ह नहीं रखते हैं क्योंकि वो चिन्ह के साथ आएगा, बिल्कुल। और ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, यानी कि फोर इंटू फोर। तुम्हें आया ही नहीं है, आया क्या? पक्का सोच लो। माइनस माइनस प्लस क्यों किया सर? ये अंदर है, अरे अंदर वाली दिशा को धनात्मक लिया है, अंदर वाली दिशा को धनात्मक लिया है, बाहर वाली को, सॉरी मैं उल्टा क्यों बोल रहा हूं, बाहर वाली को धनात्मक लिया है। सर आपने ऐसे क्या करते हो, बाहर वाली को धनात्मक और अंदर वाली को ऋणात्मक लिया है। अब देखो कोई दिक्कत नहीं है, बाहर वाली डॉट होती है, हाँ बाहर वाली को धनात्मक, जे आर की दिशा बाहर है, अंदर वाली ओमेगा अंदर है इसलिए ऋणात्मक, माइनस माइनस प्लस हो गया, बत्तीस माइनस सोलह सर सोलह बराबर फोर ओमेगा डैश, और ओमेगा डैश आया कितना, चार रेडियन पर सेकंड। मैंने कहा मेरे को पहले से ही आंसर पता था इसका, इतना करना ही नहीं था, क्योंकि आप क्या देखोगे कि ये वही क्वेश्चन है एग्जैक्टली सेम। मैंने कहा हाँ, सिर्फ बदला क्या, पिछले वाले और इस वाले में क्या बदला, मैंने डाटा बदला बस। देखो ये वही क्वेश्चन है, इनिशियल ओमेगा क्या था, जीरो था। हाँ सर, इनिशियल ओमेगा क्या था बेटा, जीरो था। जी सर, तो आप मानोगे, इस बात का एहसास कर लोगे आप कि देखो सर जब इसको हमने 20 न्यूटन सेकंड का आवेग दिया तो ये 8 से घूमा, हाँ, पर ये अगर इनिशियली इधर 4 से घूम रहा होता तो ऑब्वियसली बात नहीं है 4 से ही घूमता फिर उस विपरीत दिशा में, कहा क्योंकि पहले 4 से घूम रहा था, हाँ तो यही तो बदला, पहले 4 से घूम रहा था, ये देने के बाद ये 8 से घूमता तो ये 4 माइनस कर दो तो ऐसे ही आ जाता। एग्जैक्टली सेम भी आ रहा है अपने पास, नहीं आया? अरे आया क्या पक्का? तो मुझे नहीं लगता कि आपको कोणीय आवेग के क्वेश्चंस में भी कोई तकलीफ होनी चाहिए। एक बार आराम से देखो इसको, 10-20 सेकंड देखो, अभी देख लिया पक्का आया, समझ आया पक्का? तो आज की क्लास में बेहतरीन कॉन्सेप्ट अपन ने सीखे क्या, कोणीय संवेग संरक्षण कब होता है, नहीं होता है तो फिर ये होता है। कोणीय संवेग संरक्षण सीखा अपन ने, कोणीय संवेग सीखा, संवेग संरक्षण भी सीखा, और नहीं होता है तो फिर ये होता है। क्या बात क्लियर है? क्योंकि कभी-कभी बच्चे के दिमाग में ये भी डाउट चलता रहता है कि सर कोणीय संवेग संरक्षण कर लेते हैं हम, हमें कंडीशन पता हो नहीं पता हो फिर भी कर लेते हैं, पर हमें ये समझ नहीं आता कब करते हैं कब नहीं करते। मैंने कहा कुल बलाघूर्ण जीरो है तो कोणीय संवेग संरक्षण लगाते हैं, और अगर कुल बलाघूर्ण जीरो नहीं है, अब इसमें नहीं है सर, अब बताओ क्या करेंगे? मैंने कहा जैसे वहां आवेग संवेग प्रमेय होती थी, यहाँ पे कोणीय संवेग और कोणीय आवेग प्रमेय लगाएंगे। क्लियर है? आपको इस बात का एहसास भी करना पड़ेगा कि सर टो डी टी को कोणीय आवेग बोलते हैं, जे को कोणीय आवेग नहीं बोला मैंने, जे को बोला है F into R, no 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 no, F into D T J, मतलब आवेग ही है वो। क्लियर है? क्या कहानी समझ में आ रही है? पक्का सोच लो, क्लियर? तो फिर मिलते हैं अगले शानदार से लेक्चर में, जिसमें बड़ी कमाल की बातें होगी और घूर्णन गति का वो बहुत प्यारा सेक्शन है। Thank you.